नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे इस वीडियो में। आज का वीडियो Ex 11 का question number 1, a variety of objects dash the eye. आपके ऑप्शन है चार्म या फिर चार्म। तो याद रखेंगे ऐसे क्वेश्चन में अगर आपका सब्जेक्ट ए वैरायटी ऑफ है, क्या है, अगर आपका सब्जेक्ट ए वैरायटी ऑफ है उसके बाद प्लूरल नाउन आता है तो वर्ब भी प्लूरल लगाइएगा। लेकिन अगर इस सेंटेंस में ए वैरायटी ऑफ के जगह द वैरायटी ऑफ होता तो वर्ब क्या होता, सिंगुलर यूज करते। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 है two thirds of the work dash left undone. Option here are was and were. तो क्या रूल है याद है आपको भी कि 1/3 हो, टू थर्ड्स ऑफ हो, थ्री फोर्थ्स ऑफ हो, अगर ऐसे सेंटेंस आते हैं उसके बाद अनकाउंटेबल नाउन है तो वर्ब क्या होता है, सिंगुलर होता है। वर्क एक अनकाउंटेबल नाउन हो गया, वर्ब क्या लिखेगा, सिंगुलर लिखेगा। इसको क्या हो गया यार, वर्ब यहाँ पे सिंगुलर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा, वाज हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 भी पता है आपको, ईच ऑफ माय ब्रदर्स। अगर सेंटेंस की शुरुआत वैसे शब्द से होता है जिसका हिंदी एक है तो वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। क्वेश्चन नंबर 5, यू पहले क्या होता है, अगर सेंटेंस में क्या क्या हो, हु हो, पता है आपको भी, हु, हुम और कौन कौन सा, डैट और which. Who, whom, that, which अगर सेंटेंस में आता है तो वर्ब इसके पहले जो नाउन रहेगा उसी के अनुसार लगाना होता है। ठीक है, अगर इसके पहले सिंगुलर है तो सिंगुलर लगाइएगा, प्लूरल है तो प्लूरल लगाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं क्या चीज़ है, हु, हु के पहले क्या है, यू, तो यू के अनुसार क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। Question number 5, his choice of words dash excellent. तो याद रखिएगा हिज के बाद जो यहाँ पे वर्ब आया हुआ है तो अगर ये सिंगुलर है तो यहाँ भी सिंगुलर लगाइएगा, प्लूरल है तो प्लूरल लगाइएगा। ठीक है, हिज वाला बहुत सारा अभी हम आपको सेंटेंस दे रहे हैं, इसको बनाइए और हमें बताइए कि कितना आपका सही हुआ है। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, good news dash come today. आपको भी पता है न्यूज सिंगुलर होता है, एज एस भले लगा हुआ हो लेकिन एक ऐसा है सिंगुलर वर्ड लगने वाला वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। क्वेश्चन नंबर 7 है नाइदर ऑफ द सिस्टर्स। क्या नाइदर का पेयर नॉर है कहीं पे, क्या? बिल्कुल नहीं। इसका हिंदी भी क्या होता है, एक, तो क्या लगाइएगा, वाज लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर 8 क्या लिखा हुआ है, every man and every horse. देखिए every man and every horse, अगर आपके यहाँ पे मैथ में कैसे लिखता है, two A plus two B लिखा हुआ है तो कॉमन कुछ दिख रहा है क्या, 2 कॉमन है तो 2 कॉमन लेके क्या लिखते हैं, ए प्लस बी लिखते हैं। उसी तरह एवरी अगर आप कॉमन ले लेंगे तो क्या बन जाएगा, एवरी मैन एंड हॉर्स हो जाएगा, होगा या नहीं होगा। तो हम बताएं अगर किसी वर्ड का सेंटेंस की शुरुआत ऐसे वर्ड से होती है जिसका हिंदी एक होता है, वर्ब क्या लिखेगा, सिंगुलर लिखेगा। यहाँ पे एवरी हॉर्स हो जाए, एवरी एवरी करके 100 तक भी रहे तो कोई मतलब उसका नहीं बनता है, सिंगुलर ही लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, neither reward nor punishment. Neither का पेयर क्या होता है? नॉर। नॉर के नज़दीक में क्या है? पनिशमेंट। तो पनिशमेंट के अनुसार क्या हो जाएगा? Is. Question number ten, a large number of cattle. आपको पता है कि दो नाउन ऑफ इन ऑन से जुड़ा हो तो भर पहले वाले के अनुसार ए लार्ज नंबर के अनुसार प्लूरल हो जाएगा। अगर the number of होता तो सिंगुलर यूज करते। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या लिखा हुआ है? The ideas of my teacher. दो नाउन ऑफ इन ऑन से जुड़ा हुआ है भर पहले वाले अनुसार, तो आइडियाज के अनुसार एस लगा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या लगा हुआ है? एस लगा हुआ है, तो भर क्या हो जाएगा? प्लूरल हो जाएगा। बताइए डिफर होगा या डिफर्स होगा? यहाँ पे क्या होगा? डिफर होगा या फिर डिफर्स होगा? तो यहाँ पे हो जाएगा डिफर, ठीक है, क्योंकि प्लूरल यूज कर रहे हैं, एस लगा होता है तो सिंगुलर हो जाता। Question number twelve, the cost of paper and printing. Of से जुड़ा हुआ है, पेपर प्रिंटिंग तो पढ़ना भी नहीं है, तो कॉस्ट का आंसर क्या हो जाएगा? इज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या लिखा हुआ है? How he escape dash still is mystery, still a mystery. देखिए ये क्या है? एक क्लॉज है तो भर भी क्या होगा? सिंगुलर होगा, इज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? You are the man who, क्या बोले हैं? अगर आपको फिल करने के पहले हु हुम डेट विच आ जाए तो भर पहले वाले के अनुसार, तो the man के अनुसार क्या हो जाएगा? हैज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या लिखा हुआ है? It is you who, it is you who, who के पहले क्या लिखा हुआ है? यू, तो यू के अनुसार हैज या हैव, तो यू के अनुसार आप क्या भरेंगे? यहाँ पे हो जाएगा हैव। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है? It is one of the best book that, क्या बोला था? हु हुम that which, तो डैट के अनुसार क्या हो जाएगा? बुक्स, बुक्स के अनुसार हैव लिखा हो जाएगा। Question number seventeen, mister John with his wife. देखिए विथ मतलब के साथ, दो नाउन को के साथ वाले वर्ड से जोड़ा जाता है, वर्ड पहले वाले के अनुसार लगाते हैं। तो मिस्टर जॉन के अनुसार क्या लगाइएगा? वाज लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है? नथिंग बट फनी स्टोरीज, याद रखेंगे nothing but. Nineteen, the causes of his unpopularity. देखिए ऑफ इन ऑन भर पहले वाले के अनुसार कॉजेज प्लूरल है तो क्या लगाइएगा? Are. Question number twenty, the sum and substance of the matter dash that he was wrong. देखिए दो नाउन है यहाँ पे, ऑफ इन ऑन से जुड़ा हुआ भर पहले वाले के अनुसार यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? आर्टिकल कितने के पहले है? तो दा के पहले, मतलब एक आर्टिकल एक आदमी।